दोस्तों, आप सभी का OnlytopStudy चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम अ, कवर करेंगे नई नियुक्तियां जितनी भी हुई हैं दोस्तों, और ये नई नियुक्तियां जो है ना ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी 2023 में होने वाली सभी परीक्षाओं में, ठीक है ना। 2022 की जितनी भी नई नियुक्तियां हैं वो 2023 में 100% पूछी जाएंगी, तो आप इस वीडियो को ध्यान से एंड तक देख लेना। 40 प्लस क्वेश्चन मैं कवर कराऊंगा इस वीडियो में। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ओएनजीसी यानी कि oil and natural gas corporation के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अरुण कुमार सिंह, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 आता है, टीबी मुक्त भारत कैंपेन का नेशनल एम्बेसडर किसे बनाया गया? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा दीपा मलिक। फटाफट कवर करते हैं, ठीक है, बहुत ही कम समय में। तीसरा क्वेश्चन आता है, कांग्रेस के नए अध्यक्ष चुने गए हैं। तो कांग्रेस के नए अध्यक्ष दोस्तों चुने गए हैं आ, मल्लिकार्जुन खड़गे, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का right answer. Question number 4 आता है, भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड यानी कि बीसीसीआई का नया अध्यक्ष चुना गया। तो कौन चुना गया दोस्तों, आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। Right answer is Roger Binny, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 4 का। पांचवा क्वेश्चन है, 2022 में किसे उनतीसवां थल सेना प्रमुख नियुक्त किया गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल दोस्तों मनोज पांडे जी को, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। और देखिए 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की हमारी PDF है दोस्तों, जिस पर अभी ऑफर चल रहा है, केवल वन फिफ्टी रुपीज़ में आप इसको परचेज कर सकते हैं। और इस PDF के साथ में एक PDF आपको फ्री मिलेगी 1000 के स्टैटिक GK के क्वेश्चन आंसर्स की। व्हाट्सअप पर कॉन्टैक्ट कर लेना या फिर हमारी वेबसाइट पर जाके भी परचेज कर सकते हैं। इस PDF में आपको सब कुछ मिल जाएगा, बिल्कुल basic to advance, history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer. ठीक है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। छठा क्वेश्चन है, सेबी यानी कि, अ, security exchange board of India ने किसे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया? दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? अशोक कुमार चौहान, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा छठे क्वेश्चन का राइट आंसर। सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसे राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी कि एनसीएससी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लेना। सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा विजय सांपला, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। आठवां क्वेश्चन आता है, 2022 को खुफिया ब्यूरो यानी कि आईबी का निर्देशक किसे नियुक्त किया गया? तो देखिए आईबी के जो निर्देशक है दोस्तों वो नियुक्त हुए हैं तपन कुमार डेका, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर। नौवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी के नए महानिदेशक कौन बने हैं, बताइए। और वीडियो पसंद आ रही है दोस्तों लाइक करके अपने हर एक दोस्त को ग्रुप में शेयर कर देना, ये आपसे छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है भाई, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना। नौवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? एनसीबी के जो महानिदेशक बने हैं दोस्तों वो है, आ, सत्यनारायण प्रधान, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर।
अगला क्वेश्चन आता है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने? बताइए जल्दी से। बिल्कुल दोस्तों, सुबोध कुमार जायसवाल यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। ग्यारहवा क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसे सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया? जल्दी बताइए। एसएसबी का दोस्तों नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो एस एल थाउसेन को, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बारहवां क्वेश्चन आता है, किसे संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो यूपीएससी के नए अध्यक्ष बने हैं दोस्तों डॉक्टर मनोज सोनी, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर। और मैंने ना इसमें केवल और केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कलेक्ट किया है, ऐसे नहीं कि मैं सौ डेढ़ सौ कवर कराऊंगा, चालीस प्लस रहेंगे, बट इनमें से ही सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में फंस जाएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है, इसरो के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसरो के दोस्तों नए चेयरमैन बने हैं कौन? एस सोमनाथ जी, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। अच्छा, इनसे पहले कौन थे? कमेंट बॉक्स में बताइए, इसरो के पुराने जो चेयरमैन थे वो कौन थे दोस्तों, जल्दी बताइए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है, 2022 को भारत सरकार ने किसे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस के रूप में नियुक्त किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता दीजिए मेरे प्यारे दोस्तों, लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान जी को, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, 2022 में वर्ल्ड बैंक की सॉरी का चीफ इकोनॉमिस्ट यानी कि वर्ल्ड बैंक चीफ इकोनॉमिस्ट इनमें से किसे नियुक्त किया गया? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने किया है। आ, ये दोस्तों इंद्रमित गिल, यानी कि right answer is option A, Indermit Gill इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। सोलवा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा राजीव लक्ष्मण करंदीकर, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए सत्रहवां क्वेश्चन है, 2022 को किसे केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? बताइए जल्दी से। दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल निधि छब्बर, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर। एट्टीन आता है, भारतीय तटरक्षक यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। तो मेरे प्यारे दोस्तों इंडियन कोस्ट गार्ड का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? वीरेंद्र सिंह पठानिया को। ठीक है, बी राइट आंसर हो जाएगा अठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर। दोस्तों एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा एस किशोर, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर।
बीसवां क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन है? देखिए हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री दोस्तों कौन है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुखविंदर सिंह सुक्खू, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। ये लेटेस्ट क्वेश्चन है बिल्कुल। इक्कीसवां क्वेश्चन है, 2022 में किसे केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो नितिन गुप्ता को, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। बाईसवां क्वेश्चन आता है, इनमें से किसे भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष बनाया गया? दोस्तों इनमें से किसे भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष बनाया गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, पीटी उषा को, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारत के विदेश सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो विदेश सचिव किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों? राइट आंसर बताइएगा, विनय मोहन क्वात्रा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा तेईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। चौबीसवां क्वेश्चन है, 2022 को किसे संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन में भारत का अगला राजदूत स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है? तो चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए, इंपॉर्टेंट है ये भी। बिल्कुल दोस्तों रुचिरा काम्बोज को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर, ये आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, 2022 में भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के रूप में कौन चुने गए हैं? तो पचासवें मुख्य न्यायाधीश दोस्तों कौन बन गए हैं? जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 25 का राइट आंसर। छब्बीसवां क्वेश्चन आता है, किसे मुख्य चुनाव आयुक्त यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त किया गया है? दोस्तों छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, राजीव कुमार को दोस्तों, ठीक है, ये आपको याद रखना है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, 2022 को किसे नीति आयोग का नया उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो सत्ताईसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? Suman K Bery, B right answer हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, नीति आयोग के बारे में आप लोगों को जितनी भी चीज़ें पता है कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि नीति आयोग पर मैंने शायद एक सेपरेट वीडियो बनाई है, अगर नहीं बनाई है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, नीति आयोग को अलग से समझेंगे, ठीक है, एक अच्छा टॉपिक है ये। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, सितंबर 2022 को कौन हॉकी इंडिया के अध्यक्ष चुने गए? बताइए दोस्तों। राइट आंसर रहेगा दिलीप टिर्की, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा अट्ठाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। उनतीसवां क्वेश्चन है, किसे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष के रूप में चुने गए? तो राइट आंसर बता दीजिए मेरे प्यारे दोस्तों, राइट आंसर रहेगा मोहम्मद त्याद इकराम, यानी कि राइट आंसर डी, ये आपको याद रखना है, ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन आता है, किसे अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का नया महानिदेशक चुना गया?
दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा गिलबर्ट एफ होंगबो, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। इकतीसवां क्वेश्चन, किसे 2022 में भारतीय बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष के रूप में निर्विरोध निर्वाचित किया गया? इंपॉर्टेंट बनता है ये क्वेश्चन, क्योंकि दोस्तों निर्विरोध चुने गए हैं तो इंपॉर्टेंट है ये। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा, यानी कि राइट आंसर is D, ये आपको याद रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसे India Indian Council of Medical Research ICMR का महानिदेशक नियुक्त किया गया? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा doctor Rajiv Bahl. C right answer रहेगा बत्तीसवें क्वेश्चन का सही आंसर। तैंतीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में आईएमएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्य अर्थशास्त्री किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर is IMF के जो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के आर्थिक अर्थशास्त्री के मुख्य नियुक्त किया गया। अच्छा हाँ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पियरे ओलिवियर गोरीचंद, गोरीचंद या सॉरी गोरीचस, यानी कि right answer B right answer रहेगा। तो ये आपको याद रखना है भाई, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी। अगला क्वेश्चन आता है 2022 को कौन भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? माधवी पुरी बुच, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आता है 2022 को किसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा जल्दी बताइए। एस एस मुद्रा, यानी कि right answer is option C, तो ये आपको याद रखना है। छत्तीसवां क्वेश्चन है, किसे अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के नए अध्यक्ष बनाया गया है? तो right answer is Kalyan Chaubey, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है भाई। सैंतीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किसे भारत का महान्यायवादी यानी कि एजी नियुक्त किया है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है आर वेंकटरमनी, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा सैंतीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अड़तीसवां क्वेश्चन है, किसे रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? जल्दी बताइए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है समीर वी कामत, समीर वी कामत यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा अड़तीसवें क्वेश्चन का right answer. Question number thirty nine है, वर्ष 2022 में किसने फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया? दोस्तों राइट आंसर रहेगा टी राजा कुमार, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, हाल ही में किसने राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है?
दोस्तों राइट आंसर रहेगा इकबाल सिंह लालपुरा। ठीक है, डी राइट आंसर हो जाएगा चालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। इकतालीसवां क्वेश्चन है, किसे gas authority of India limited यानी कि गेल का चेयरमैन एवं प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? संदीप कुमार गुप्ता दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इकतालीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बयालीसवां क्वेश्चन है, किसे राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी के में महानिदेशक या, या अभियान नियुक्त किया गया है? महानिरीक्षक नियुक्त किया है तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? परवीन छाबड़ा, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का। और दोस्तों गुजरात के नए मुख्यमंत्री भी बन गए हैं, तो वो कौन बने हैं? भूपेंद्र पटेल, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूं जो कि हमारा टेस्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है 2022 में भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में कौन चुने गए हैं? सभी को पता होगा तो कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिए फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर। और ये इसी वीडियो का क्वेश्चन है, वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। और इसके लिए साथ में एक PDF आपको बिल्कुल फ्री दी जाएगी। वेबसाइट और व्हाट्सअप नंबर पर विजिट करिएगा, आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना दोस्तों।